इस समय समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता मोहम्मद आज़म खान को लेकर के एक खबर है कि आज़म खान को कल देश की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ने राहत दी थी। वो भी ये कह करके कि आप नीचे अदालत जो सेशन कोर्ट है आप वहाँ जाइए, वहाँ आपका यानी कि आज जो गुरुवार है आज उसकी सुनवाई होगी। आज़म को जो प्रॉपर तरीके से क्या किस तरह सुनवाई हो रही है, क्या बहस चल रही है दोनों पक्षों में, जो आज़म का वकील है और जो वहाँ पर सरकारी वकील है उनमें क्या दलीलें चल रही हैं। अभी फ़िलहाल बहस चल रही है दोनों पक्षों में। आज़म के वकील अपना पक्ष रख रहे हैं और किस तरह से क्या चल रहा है, सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है आज़म के मुद्दों को लेकर के, इसके लिए हमारे यूपी एड अवधेश भारद्वाज हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अवधेश, अभी जो आज़म का पूरा प्रकरण है वो सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है आज़म को कि आज़म को क्या करना चाहिए जिससे उनकी सदस्यता बच जाए?
देखिए रवि, मैं आपको बताऊँ कि आज़म खान की सदस्यता जो है हेट स्पीच मामले में जो है वो जो है अपने आप में तीन साल की उनको सज़ा हुई थी, जिसके बाद उनकी सदस्यता जो है विधानसभा के जो सभा अध्यक्ष हैं उन्होंने जो है भंग कर दी थी। उनकी सदस्यता यहाँ पे जो है उनकी Rampur की जो सीट है वो जो है खाली हो चुकी थी और इसी को लेकर जो है आज़म खां जो है सुप्रीम कोर्ट में पहुंचे, जहां पर डी वाई चंद्रचूड़ और हिमा कोहली की पीठ ने कल जो है नौ तारीख में जो है इनकी सुनवाई की थी और उसमें जो है उन्होंने ये कहा, इलेक्शन कमीशन को भी जो है काफ़ी जो है कड़ी फटकार लगाई कि आखिर ऐसी क्या जल्दी थी कि जो है आज जो है लोअर कोर्ट का डिसीजन आया है और उसके कुछ ही समय बाद जो है उनकी सदस्यता भंग कर दी जाती है और अभी सदस्यता भंगी ही होती है और जो इसके बाद जो है निर्वाचन आयोग जो है वो उनकी सीट पर जो है उपचुनाव की घोषणा भी कर देता है। आखिर क्यों आज़म खान को समय नहीं दिया गया? सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आज़म खान को इसमें समय दिया जाना चाहिए था, पर इस पर जो है इलेक्शन कमीशन ने जो है वहाँ पर उन्होंने ये कहा कि अब जो है चुनाव जो हमने घोषणा कर दी है उसको चुनाव को रोका नहीं जा सकता। जब इस बात को चुनाव आयोग ने कहा तो डी वाई चंद्रचूड़ जो हैं उन्होंने कहा कि जो है आज आज़म खान को इस, इस मामले को लेकर लोअर कोर्ट में जाना चाहिए और वहीं पर जो है जो गुरुवार है, गुरुवार को ही जो है आज जो है इस पर सुनवाई होनी चाहिए और शायद जो है डिसीजन भी जो है आज ही आ जाएगा इस पर। उसके बाद जो है इस पर भविष्य जो है आज़म खान का भविष्य जो है इस उस पर निर्भर रहेगा।
अब देखिए, एक बात तो साफ है कि आज़म ने, आज़म को सुप्रीम कोर्ट ने कुछ समय की राहत दी, लेकिन जो सेशन में आज चल रहा है उससे आज़म खान को क्या उम्मीद है?
देखिए, इसमें लाभ की बात तो ये है कि जहां पर इलेक्शन कमीशन को जिस हिसाब से जो है सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई थी, सुप्रीम कोर्ट नाराज हुआ था कि आखिर ऐसी क्या जल्दी है, क्या अन्य जो राज्य हैं उनमें जो उपचुनाव होते हैं, क्या निर्वाचन आयोग क्या इतनी ही जल्दबाजी करता है उसमें जो है अपनी जो है प्रक्रिया पूरी करने के लिए, या सिर्फ इसी केस में ऐसा किया गया। इसको लेकर जो है सुप्रीम कोर्ट ने कड़ी फटकार लगाई थी। इसी के बाद जो अब ये लोअर कोर्ट में आया है डिसीजन, सेशन कोर्ट में जो अब इसकी सुनवाई हो रही है, इसमें ये डिसीजन पर जो है आज़म खान का भविष्य निर्भर करता है कि इसमें उनको राहत मिलती है कि नहीं मिलती है। जैसे कि सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के बाद निर्वाचन आयोग ने जो आज यहाँ पर जो है वो प्रकाशित होनी थी, उनका जो आज नॉमिनेशन वगैरह आज से शुरू होना था, वो भी उस पर भी रोक लगा दी गई है। ये जो है रोक आगे जब तक डिसीजन नहीं आ जाता है लोअर कोर्ट का, उस पर ये रोक जो है लागू रहेगी। अब ये देखना होगा कि जो है डिसीजन वो क्या आता है। अगर डिसीजन Azam Khan के पक्ष में आता है तो जाहिर सी बात है कि उपचुनाव शायद यहाँ पर ना हो। अगर डिसीजन जो है Azam Khan के अगेंस्ट आता है तो जाहिर सी बात है कि जो है अधिसूचना जो है फिर जो है आगे की जो नई तारीख होगी इलेक्शन कमीशन उसको वो लागू कर सकता है।
बहरहाल अवधेश, तुमने जानकारी दी है, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अभी आप देख रहे थे कि हमारे जो यूपी हेड हैं अवधेश भारद्वाज ने बताया है कि आजम को किस तरह से क्या-क्या राहत मिल सकती है, क्या आजम के खिलाफ जा सकता है। बहरहाल आजम का फैसला बहुत जल्द जो देश की सबसे बड़ी अदालत थी सुप्रीम कोर्ट ने निचली अदालत जो सेशन को भेजा है वो बहुत जल्दी आपके सामने होगा। नमस्कार, मैं हूं रवि सक्सेना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजिएगा और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आपसे कोई नए अपडेट छूट ना पाए। जी हाँ, आप ध्यान रखें, हमारे साथ जुड़े रहिएगा रुहेलखंड समाचार पर और ये बेल आइकन को जरूर दबाते रहिए।